हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे YouTube channel Chhaya Mishra blog two M पर। गाइस आज हम लेकर आए बहुत अमेजिंग अमेजिंग सी ट्रिक एंड ट्रिक जो कि लगभग 40 से 45 ट्रिक हैं। चलिए दिखाते हैं आपको पहली ट्रिक। तो थोड़ा सा जल्दी जल्दी बोलेंगे जिससे कि आपको समझ में आ जाए। तो इस तरह से टिश्यू पेपर ले लीजिए। टिश्यू पेपर में क्या करेंगे हम, इस तरह से चावल की पोटली बनाएंगे। चावल की पोटली बनाने के बाद में हम क्या करेंगे, इसको अपनी चीनी में डाल देंगे, जिससे क्या होगा, हमारी चीनी में सीलन नहीं आएगी और अजीब सी जो स्मेल आने लगती है वो भी नहीं आएगी, क्योंकि चावल जो होते हैं वो स्मेल को सोखने की क्षमता रखते हैं। इस तरह से पोटली बनाकर आप रख दीजिए। अब देखिए कुछ लोग इसमें ये कहेंगे कि दीदी हम चावल की पोटली कैसे बनाकर रख दें, क्योंकि हम इस चीनी को तो व्रत में खाते हैं। तो व्रत में खाने वालों के लिए ट्रिक है कि आप चलिए व्रत में खाते हैं तो चावल मत डालिएगा, मगर टिश्यू पेपर की छोटी छोटी सी बॉल्स बना लीजिए। इस तरह की देखिए टिश्यू पेपर की छोटी छोटी सी बॉल्स बना लीजिए, वो डाल दीजिए। टिश्यू पेपर क्या होता है, हमारा मॉइस्चर सोक कर लेता है, जिससे हमारी चीनी सूखी बनी रहती है, गीली नहीं होती है, मॉइस्चर नहीं पड़ती है और बदबू नहीं आती है उस चीनी से। स्मेल आने लगती है ना, मतलब बैड स्मेल आने लगती है, तो वो भी नहीं आएगी। तो इस तरह से बंद करके रख लीजिएगा। आप नेक्स्ट ट्रिक में देखिए इस तरह के तार आपके पास पड़े हों अगर, तो उसका क्या करेंगे हम, यस के आकार का हुक बनाएंगे। अगर आपके पास आ, मेटल की चूड़ी हो तो आप उससे भी बना सकते हो, बढ़िया मजबूत बनेगा इस तरह से। तो आप देखिए पूरी बाकायदा बना लिया है, तो इसमें कई तरीके के बना लेंगे। देखिए ये देखिए हुक में फंसाने के लिए गोल गोल राउंड शेप में बना लेंगे या सिंपल सा इस तरह से बनाएंगे, बस गोल गोल घुमा देंगे। देखिए मुलायम तार था इसलिए सब तरफ से घूम गया है, कोई दिक्कत नहीं हुई है। मगर जो बैंगल्स होती हैं उनको अगर इस तरह से घुमाना चाहेंगे आप तो क्या करेंगे, प्लास की सहायता से आप घुमा पाएंगे। तो देखिए इसमें कितने सारे बर्तन हमने टांग रखे हैं इस तरह से। देखिए बैंगल्स की भी बने हुए हैं इस तरह से और ये तार के भी बने हुए हैं। ये देखिए, तो कुछ नहीं करना है, बस इस तरह से लटका देना है सारे किचन के सामान। अब देखिए चश्मा जो होता है वो बहुत ज़्यादा गंदा हो जाता है और ये अच्छा नहीं लगता देखने में, बच्चों को दिखाई नहीं भी दे, साफ़ दिखाई नहीं देता है। तो इस तरह से शैम्पू लेंगे, शैम्पू से इस तरह से साफ़ कर लेंगे और अच्छे से कपड़े से वॉश कर लेंगे। थोड़ी सी लेंगे वैसलीन और वैसलीन लेने के बाद में इसको लगा देंगे पूरे शीशे पर चश्मे के, तो दोनों तरफ करना है। उसके बाद में एक कॉटन का कपड़ा ले लेना है और इस तरह से अच्छे से इसको पोंछ लेना है, देख सकते हो। और आप देखिएगा कि हमारे गॉगल्स कितने ज़्यादा साफ़ बिल्कुल स्मूथ हो गए हैं कि इससे आप कुछ भी देखिएगा और अगर पानी वानी भी बरसने लगता है ना तो आपके गॉगल्स पर पानी नहीं जमेगा। नेक्स्ट ट्रिक में देखिए इस तरह से पायल ले लेंगे। पायल आजकल चांदी है, थोड़ा सा गर्मी भी आने लगी है तो पसीना वगैरह निकलता है, चांदी काली हो जाती है। उसके लिए क्या करना है, नमक ले लेना है और टूथपेस्ट ले लेना है, कोई भी टूथपेस्ट आप ले लीजिए। इस तरह से भिगो कर रख दीजिए और उसमें डाल दीजिए शैम्पू थोड़ा सा और उसके बाद में इस तरह से हिलाएंगे। उसके बाद क्या करेंगे, दो से तीन मिनट के लिए पका लेंगे इसको पानी में, गर्म पानी में ही खौलाएंगे, जिससे क्या होगा जितनी भी गंदगी होगी सारी आराम से निकल जाएगी पायल की। और हमारी पायल जो चांदी का जो सामान है वो अच्छे से साफ बिल्कुल चमक कर निकल कर आएगा। तो देखिए इस तरह से उबाल लेंगे।
तो आप गैस चांदी की कोई भी चीज़ साफ़ कर सकते हो तो आप चांदी की चीज़ों को बाहर साफ़ कराने की ज़रूरत नहीं है, मार्केट ले जाने की ज़रूरत नहीं है, आप इस तरह से घर में ही साफ़ कर सकते हो। पानी देखिए कितना सारा गंदा हुआ है, ये देख सकते हो। तो अब इस पायल को हम निकाल कर रख लेंगे, बाहर वॉश कर लेंगे। ये देखिए कितनी साफ़ और कितनी चमकदार चांदी हमारी बन गई है। इसको हल्का सा ब्रश से रब कर दीजिए जिससे बिल्कुल साफ़ हो जाए अच्छे से। ये देखिए इस तरह से पानी वही डाल दीजिए अगर कमी लगे तो। ये देखिए अब अच्छे से वॉश कर लिया, देखिए कितनी चमक गई है, साइन आ गई है हमारी पायल में, ये देख सकते हो। और अब उस गाइस उस पानी को फेंकना नहीं है, उस पानी को ही हम डाल देंगे अपनी कढ़ाई में और कढ़ाई को इस अच्छे से क्लीन कर लेंगे। देखिए जैसे कि आप टूथपेस्ट कोई भी ले सकते हो, टूथपेस्ट भी जो होता है वो सफाई के काम आता है, बहुत सारी सफाइयाँ करता है। तो देखिए आप क्या करेंगे, आपकी कढ़ाई जैसे इस समय फेस्टिवल चल रहे थे तो बहुत ज़्यादा चिकनी कढ़ाई होती है, तो उसके लिए क्या करना है, आपको शैम्पू ले लेना है थोड़ा सा, क्योंकि शैम्पू जो होता है वो बहुत अच्छे से चिकनाई को हटाता है या काटता है। ये देख सकते हो इस तरह से। अब इसे हम अच्छे से मल कर साफ़ कर लेंगे, ये देखिए। तो अब हम आपसे ये तो नहीं कहेंगे कि बिल्कुल आपको मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, तो लेकिन कढ़ाई है जली हुई है तो कढ़ाई पर मेहनत तो करनी ही पड़ेगी। अब देखिए कढ़ाई को हम अच्छे से गर्म करेंगे। यहाँ पर गाइस थोड़ा सा वीडियो जो थी वो कट गई थी, लेकिन उसकी जगह पर देखिए इस तरह से मल कर मल लेंगे कढ़ाई को, ठीक है। ये देखिए अच्छे से रगड़ लेंगे और ये देखिए बहुत अच्छे से, देखिए थोड़ा सा तो मेहनत करनी पड़ेगी क्योंकि इतनी सारी कढ़ाई जल जाती है हमारी। तो क्या करेंगे, इस तरह से आप दिया ले लें, एक दिया से अच्छे से रगड़ दें तो देखिए कितना अच्छे से साफ़ हो गई है हमारी कढ़ाई। आप देख सकते हो चमकदार निकल कर आ गई है। ये देखिए कढ़ाई से रिलेटेड हमने वीडियो और भी डाले हुए हैं, काफ़ी वीडियो डाले हुए हैं, तो आप देख सकते हो और साफ़ कर सकते हो, क्योंकि कढ़ाई कढ़ाई है, तवा है हमारा साफ़ होना बहुत ज़रूरी है। अगर कढ़ाई तवा साफ़ नहीं होता है तो राहु उग्र हो जाता है, यानी हमें परेशान करता है। इसलिए हमें कढ़ाई को और तवे को साफ़ रखना चाहिए बिल्कुल। और इस तरह से साफ़ करने के बाद, वॉश करने के बाद कोई भी आयरन का बर्तन हो उसको पोंछना ज़रूर चाहिए, यानी सुखाना ज़रूर चाहिए। सुखाने के बाद में आप इसे अच्छे से रख सकते हो कहीं भी और ये ख़राब नहीं होगा, इसमें जंग नहीं पड़ेगी। नेक्स्ट ट्रिक देख सकते हैं, इस तरह के जो हमारे पास नेल कटर्स होते हैं तो उनमें क्या कर सकते हैं, नेल कटर से हम अपना स्क्रू ड्राइवर भी, मतलब स्क्रू भी खोल सकते हैं कोई भी हो। और इस तरह से देखिए नेल कटर में हम क्या करेंगे, कोयल होती है जो मच्छर भगाने वाली होती है, जिससे कि अभी गर्मियाँ चालू होने वाली हैं तो आप लोग अगर खुले में लेटेंगे तो आपको ज़रूरत पड़ेगी, तो आप इसमें कोयल भी फंसा सकते हो टूटी फूटी, इससे वायर भी आप काट करके साफ निकाल सकते हो तार को। जैसे देखिए इस तरह से हमने इस कागज़ को फंसाया है, तो इससे फंसाने के बाद हम इस और उस इससे इसी तरह से हल्के हाथों से वायर को भी फंसाएंगे और उससे भी तार निकल कर आ जाएगा बाहर। तो नेक्स्ट ट्रिक देख लेते हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट ट्रिक में देखिए इस तरह से तार होता है, चूहे काट देते हैं, ये देखिए, या फिर किसी तरह से कट जाता है। तो ये देख सकते हो आप, हमें करना क्या है, आ, किनारे भी देख सकते हो, यहाँ पर भी देखिए डैमेज हो चुका है ये।
वायर हमारा। तो इससे हम क्या करेंगे, अब अच्छे से इसको हम जोड़ेंगे यानी सही करेंगे। तो देखिए करना क्या है, मोमबत्ती जला लेंगे और कोई भी ढक्कन ले लेंगे। देखिए एक बात और, आप अपने वायर के कलर का ही कोई कैप लीजिएगा प्लास्टिक का। हम सिर्फ और सिर्फ आपको दिखाने की पर्पज़ से कर रहे हैं, ले रहे हैं सफ़ेद, वरना हम भी ब्लैक ले सकते थे, मगर ब्लैक में शायद आपको हम दिखा ना पाते, इस वजह से हमने सफ़ेद लिया है। तो इस तरह से हम जला लेंगे ढक्कन को। देखिए दिया की तरह जलने लगा है हमारा ये कैप। तो आप क्या करेंगे, उसको फूक कर बुझा देंगे और देखिए इसकी प्लास्टिक जली हुई पिघली हुई प्लास्टिक को हम इस वायर के ऊपर इस तरह से ये देखिए लपेट देंगे, जिससे क्या होगा कि इस पर प्लास्टिक की हल्की सी कोटिंग हो जाएगी। ये देखिए हल्की सी कोटिंग जब हो जाएगी प्लास्टिक की तो ये क्या है, तार हमारा अच्छे से पैक हो जाएगा। तो जिससे हम, इससे हमें या बच्चों को किसी को करंट नहीं लगेगी और ये मजबूत हो जाएगा। आप देख सकते हो। तो इस तरह से हम क्या करेंगे, कहीं पर भी जैसे अगर हमारी, जैसे हम ये इसको भिगो बुझा देते हैं तो नेक्स्ट क्या करना है, फिर से इसको गर्म कर लेना है और फिर से बुझा देना है और इस तरह से देखिए फिर से अच्छे से चिपका देना है। ये देखिए तो ये अच्छे से हमारा बन करके तैयार हो गया। देखिए टिश्यू पेपर से आप पकड़िएगा, हाथ से मत पकड़िएगा क्योंकि गर्म बहुत ज़्यादा होता है। तो देखिए हमारा अच्छे से वायर बनकर तैयार हो गया है। हमने आपको दिखाने के लिए ही वाइट लिया था, ब्लैक भी ले सकते थे वरना। तो ये देखिए इस तरह से हम सारे वायर को ठीक कर लेंगे जहाँ जहाँ से चूहों ने काटा है, जिससे क्या होगा ना, सेफ्टी अपनी बन जाएगी। अगर आपके पास ब्लैक टेप वगैरह नहीं होता, अगर टेप होता है तो आप वही लगा सकते हो, मगर अगर टेप नहीं है तो आप इस ढक्कन को, कैप को भी पिघला कर लगा सकते हो, जिससे कि आपको करंट भी नहीं लगेगी और आपका चार्जर जो होगा उसका वायर भी एकदम सेफली बन जाएगा। ये देख सकते हो बीच में बीच में भी कटा था, उसको भी हमने ज्वाइन कर दिया। I hope आपको ये ट्रिक भी अच्छी लगी होगी। चलिए नेक्स्ट ट्रिक देखते हैं। तो नेक्स्ट ट्रिक में हम आपको तवा दिखाएंगे। तो देखिए तवा कितना सारा काला और कितना ज़्यादा गंदा है हमारा। तो इस पर डाल देंगे शैम्पू, कोई भी आप शैम्पू ले लीजिएगा। अब इसमें हम डाल देंगे बेकिंग सोडा। गाइस यहाँ पर वीडियो थोड़ा सा कट गई थी, उसके लिए सॉरी। यहाँ पर बेकिंग सोडा डाल देंगे हाफ स्पून के करीब। अब इसको पकने देंगे इसी तरह से। देखिए अब एक पक गरम गरम पर ही हमें इस पर क्या करना है, अपना स्टील का स्क्रबर जो होता है उससे रब करना है, गरम गरम तवे पर ही रब करना है। ये देखिए कितना सारा गंदा और कितना सारा काला पानी निकल रहा है। तो I hope आपको समझ में आ रहा होगा धीरे धीरे। तो इस तरह से स्क्रबर लेंगे और इसको अच्छे से मलेंगे, तवे को, अपने गर्म तवे को अच्छे से मलेंगे, जिससे क्या होगा अच्छे से साफ़ हो जाएगा। ये देखिए इस तरह से। तो आप देख सकते हो सूख जाए तो थोड़ा सा पानी ले लीजिएगा इस तरह से। इस तरह से अच्छे से मलेंगे और उसके बाद में हम वॉश करके आपको दिखाते हैं। तो ये देखिए वॉश कर लिया है हमने अच्छे से, ये देख सकते हैं। ये देखिए वॉश करके हमने दिखा दिया आपको। देखिए कितना सारा साफ़ हो गया, पहले कितना गंदा था और कितना बैड लग रहा था, तो इसको साफ़ कर लिया। इसी तरह से आप दो से तीन बार करेंगे ना तो आपका तवा बिल्कुल चमकने लगेगा, इतना ज़्यादा साफ़ हो जाएगा। देखिए जहाँ जहाँ पर बीच में ज़्यादा शैम्पू लग गया था या ज़्यादा बॉयल हो गया था तो वहाँ पर बिल्कुल साफ़ निकल कर आया है। तो इसको थोड़ा सा टाइम लगेगा मगर साफ़ होकर तैयार हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए गर्मियाँ आने वाली हैं, तो गर्मियों में क्या करते हैं हम इस तरह से टॉप्स नहीं पहन पाते हैं आर्टिफिशियल, तो हमको करना क्या है, ट्रांसपेरेंट नील पेंट ले लेनी है और लगा देना है अपने पीछे पेंच के, और उसके बाद में सूख जाए उसके बाद आप इसे पहन सकते हो, एंजॉय कर सकते हो और बिल्कुल भी आपको आपका कान ख़राब नहीं होगा। नेक्स्ट ट्रिक में देख सकते हैं, इस तरह से डबल साइड टेप लेंगे, क्योंकि कुछ लोगों के क्या होते हैं कान फट जाते हैं इस तरह की इयरिंग पहनने से। तो करना क्या है, देखिए जुगाड़ ये है एक, तो इस तरह से आपको लेना है। देखिए हम इस पर यहाँ पर बड़ा लगा लगा कर दिखा रहे हैं, आप छोटा लगाना है। जैसे कि आप अगर टॉप्स पहनते हैं तो आपको आपके टॉप्स को दिखना नहीं चाहिए। तो ये देखिए इस तरह से हमने ले लेना है टेप को, ये सिर्फ हम आपको दिखा रहे हैं इसलिए। और इस तरह से एक एक्स्ट्रा पार्ट होता है वो कट कर देना है। जो भी एक्स्ट्रा पार्ट हो कान से दिखे दिखना नहीं चाहिए कान में कि आपने टेप लगाया हुआ है, इस वजह से। तो ये देखिए इस तरह से लगा लेंगे और अब इसे हम पहन कर भी दिखाएंगे आपको। इससे क्या होगा ना, ये टेप हमारे कान में चिपक जाएगा जाकर, जिससे कि आपके कान पर जोर नहीं पड़ेगा, तो आपके कान भी नहीं फटेगा। और सबसे बड़ी बात यह है कि कान में दर्द भी नहीं होगा। जैसे कि आप देख सकते हो, वैसे तो हमारे कान के होल्स छोटे हैं, आप देखिए हम सिंपल दिखा रहे हैं आपको, मगर क्या होता है कभी-कभी इस तरह से जब हम टॉप्स पहनते हैं ना, तो ये देखिए लटका लटका सा दिखता है और होल्स दिखने लगते हैं। तो उसको क्या करना है, इस तरह से देखिए, आ, इस तरह से हम डाल देंगे टेप यहाँ पर, देखिए डबल साइड टेप, और अब हम पहन लेंगे। इससे क्या होगा ना, टेप हमारे कान में जाकर चिपक जाएगा अच्छे से, जिससे कि हमारा कान लटका लटका नहीं दिखेगा और हमारा कान फटेगा भी नहीं, सेफ्टली सेफ हो जाएगा हमारा कान। ये देख सकते हो आप, चाहो तो आगे से लगा सकते हो, चाहो तो आप पीछे से लगा सकते हो, मगर इसे सेव करना है तो आपको इस तरह से ट्रिक लगानी ही पड़ेगी, जिससे आपका चेहरा भी दिखने में ख़राब ना लगे। तो देखिए अभी गर्मियाँ हैं तो नेक्स्ट ट्रिक में ये है कि इस तरह से आप लहसुन में भी आप 10 से 5 मिनट के लिए लगा कर जूस को रख सकते हो, पेच मतलब टॉप्स को। उसके बाद इसे सूख जाने के बाद आप इस्तेमाल करिएगा तो आपके कान पकेंगे भी नहीं और दर्द भी नहीं होंगे। नेक्स्ट ट्रिक में देखिए इस तरह की रबड़ होती है जो टूट जाती है, तो उसके लिए और ये देखने में फ्लावर बहुत अच्छा लग रहा है, तो उसको कैसे करना है, देखिए इस तरह से आप अपना वॉलेट ले लेना है, वॉलेट के ऊपर इस तरह से डबल साइड टेप से चिपका देना है, या फिर हॉट ग्लू गन हो तो उससे भी चिपका दीजिए, तो आपका वॉलेट जो है यानी आपका पर्स जो है बहुत अच्छा दिखने में लगने लगेगा, बहुत ज़्यादा सोवर लगेगा। नेक्स्ट ट्रिक देखिए, इस तरह की जो कढ़ाइयाँ होती हैं ना, वो हम अगर अपने इंडक्शन पर रखते हैं तो इस तरह से हिलती रहती हैं, जिसकी वजह से हमको काम करने में दिक्कत आती है। तो देखिए घर में सबके दिया रखा होता है तो आप दिया भी इस तरह से लगा सकते हैं, या फिर आलू को भी पतला पतला चॉप कर लीजिए और इस तरह से कढ़ाई के नीचे लगा दीजिए। इससे क्या है, आप देख सकते हो बिल्कुल भी हमारी कढ़ाई हिल नहीं रही है, अच्छे से हम इसमें काम कर सकते हैं। ये देखिए इस तरह से आप कुछ भी करिए, आपका ख़राब नहीं होगी आपकी कढ़ाई और हिलेगी भी नहीं बार बार। नेक्स्ट ट्रिक में देख सकते हो इस तरह से हमारे ऑयल होते हैं। इस समय जैसे फेस्टिवल चल रहा है तो सबके घर में ऑयल का काम हुआ है, मगर ऑयल कुछ ना कुछ बच जाता है और इतनी महंगाई में ऑयल कोई फेंकना भी नहीं चाहता, तो उसके लिए ट्रिक बहुत इंपॉर्टेंट है ये। ये देख सकते हो इस तरह से कॉटन आप बिछाएंगे अपनी छन्नी में और उसके बाद में ऊपर से जितना भी एक्स्ट्रा ऑयल है आप वो डाल देंगे और देख सकते हो सारा का सारा जितनी भी इसमें गंदगी है, छोटी पार्टिकल्स हैं जले हुए खाने के, वो सारे के सारे इसमें रुई में रुक जाएंगे। ये देख सकते हो मगर अभी जाइएगा नहीं, इस रुई का भी हम इस्तेमाल करना बताएंगे, तो फुल वीडियो वॉच करिएगा। तो ये देख सकते हो कितना अच्छे से साफ़ हो रहा है, क्लीन ऑयल निकल कर आ रहा है नीचे से, देख सकते हो आप। तो ये देखिए अब इस रुई को क्या करना है ये भी हम दिखा देंगे अभी। पहले तो इसके जितना भी ऑयल है निकाल लेते हैं, निकल जाता है तो। तो ये देखिए अब रुई को हम अलग निकाल कर निचोड़ देंगे। ये देखिए, देखिए अब नेक्स्ट में ले लिया हमने प्याज। प्याज को क्या करेंगे, इस तरह से हल्का हल्का सा छीलेंगे और ऊपर से कट करेंगे। ये देखिए इस तरह से। अब क्या करना है, प्याज को छील लेंगे हल्का सा। अगर आप नहीं भी छीलना चाहते हो तो कोई दिक्कत नहीं है, मगर हमने छील दिया है। अब देखिए नीचे की जो जड़ है वो बहुत ज़्यादा खुरखुरी उठी हुई है, तो उसको इस तरह से साफ कर देंगे, काटेंगे नहीं बिल्कुल, वरना जो हम बनाने जा रहे हैं उपकरण वो बनेगा नहीं। तो इस तरह से देखिए, इस तरह से आप इसको खोखला कर लीजिए प्याज को। ये देखिए तो आप ले लीजिए, चाहे छीलनी ले लीजिए या फिर आप चाकू ले लीजिए, इस तरह से अच्छे से खोल होल कर देंगे। अब उसमें बाल, ये देखिए रुई में जो एक्स्ट्रा ऑयल था उसको निचोड़ कर डाल देंगे प्याज में। इससे क्या होगा ना, आपका बिल्कुल भी ऑयल वेस्ट नहीं जाएगा। आप ये देख सकते हैं एक रुई की बत्ती ले ली है जो कि ऑयल में डिप कर लिया इस तरह से, जो भी एक्स्ट्रा ऑयल पड़ा था वो देखिए। तो देखिए इस रखे हुए ऑयल को जो हमने आज खाने में इस्तेमाल किया उसका बिल्कुल भी वेस्टेज नहीं हुआ, इसको हमने कई तरीके से यूज़ कर लिया है। आप देख सकते हो। आप दिया बनाकर जला लेंगे और रूम में अपने kitchen में कहीं पर भी इसको जला कर रख देंगे ना, तो इससे क्या होगा, एक तो मच्छर मक्खियाँ नहीं आएंगी आपके कम kitchen में या रूम में जहाँ भी रखेंगे या बाथरूम में, खुशबू बहुत अच्छी आएगी प्याज की। नेक्स्ट ट्रिक ये है कि अगर किसी के दरवाजे के सामने रखते हो, अगर बाहर से कोई आता है तो उसके साथ कोई भी निगेटिविटी नहीं आती है और काफ़ी अच्छे से वर्क करता है। ये देख सकते हो जो ये कॉटन बची हुई है तो उसमें भी काफ़ी ऑयल है, तो इस तरह से हम देखिए दरवाज़ों के हुक पर हम इस तरह से रब कर देंगे, जिससे क्या होगा दरवाजे हमारे अच्छे से खुलने और बंद होने लगेंगे। नेक्स्ट ट्रिक में देख सकते हो इस तरह से लहसुन ले लेंगे। अब हमें लहसुन अधिक मात्रा में छीलना है तो हम इस तरह से छील नहीं पाएंगे, तो क्या करना है, इस तरह से लहसुन को तोड़ लेंगे और ऊपर से एक बॉटल में डाल देंगे, उसमें कुछ चने डाल देंगे, एक से दो मुट्ठी के करीब चने डाल देंगे और इस तरह से सेक करेंगे। ये देख सकते हो इस तरह से सेक करेंगे। जब सेक करोगे ना तो चने की मार पड़ेगी लहसुन पे, तो इसकी वजह से लहसुन आसानी से छिलने लगेगा। ये देख सकते हो आसानी से छिलके इसके निकल रहे हैं। तो अब अब ज़्यादा अगर एक के जी भी लहसुन आपको अगर छीलना हो तो आपको प्रॉब्लम नहीं लगेगी, आप इस तरह से छील सकते हो। देखिए हमने काला चना लिया है, आप इसकी जगह पर वाइट चना यानी छोले चना भी ले सकते हो, बहुत अमेजिंग काम करेगा। I hope आपको ये ट्रिक भी अच्छी लगी होगी। चलिए नेक्स्ट दिखाते हैं आपको। देखिए नेक्स्ट में ये है, आप इस तरह से हिलाने पे आवाज़ बहुत करती है, तो बच्चे हो बड़े हो कोई भी हो, बहुत इरिटेशन होती है। तो आपको करना क्या है, इस तरह से लहसुन डालना है और चने की चने डाल देने हैं कुछ। उसके बाद में इस तरह से हमें रब करना है। ये देखिए इस तरह से, इस तरह से रब करने पे क्या होगा, चने के साथ लहसुन रगड़ खाएगा, जिसकी वजह से इसकी स्किन ऊपर की निकल जाएगी और आप आसानी से लहसुन को छील सकते हो। तो ढेर सारा लहसुन छील करके तैयार हो जाएगा। ये तरीका हमको बेस्ट लगा है, क्योंकि बॉटल हिलाने से यानी बॉटल सेक करने से आवाज़ बहुत ज़्यादा आती है, जिसकी वजह से दिक्कत हो जाता है। तो नेक्स्ट ट्रिक में देख सकते हो, जब हम दाल वगैरह कुछ भी बनाते हैं तो कुकर से सीटी के साथ साथ पानी भी निकलता है। तो देखिए इस तरह से हम इसकी सीटी में विसल में पानी ऑयल लगा देंगे और हमारी ये बाहर नहीं निकलेगी गैस। आप नेक्स्ट ट्रिक में देख सकते हो, नेक्स्ट ट्रिक में हमने साबुन ले लिया है, उस पर इस तरह से कैप लगा देंगे, कोई भी कैप हो इस तरह से लगा देंगे, जिससे क्या होगा हमारा साबुन गलेगा नहीं। बहुत अमेजिंग ट्रिक है ये, तो साबुन गलेगा नहीं इससे। और जो साबुन पंद्रह दिन चलता था वो ही साबुन तीस दिन चलेगा, क्योंकि आधे आधे का फ़र्क आ जाता है इस तरह से। देखिए इस तरह से तो साबुनदानी में भी रख सकते हो साबुन, मगर कैप पहले रखें, उसके ऊपर से साबुन रखिए। ये देख सकते हो बर्तन धुलने के लिए अब हम क्या करते हैं, इस तरह से कटोरी वगैरह में रख देते हैं तो वो गलता रहता है नीचे, तो उसको गलना गलने नहीं देना। इस तरह से एक स्पंज आता है उसको ले लीजिए, उसके ऊपर साबुन आप रख सकते हो, वरना इस तरह से कैप ले लीजिए, उसके ऊपर आप स्पंज रखिए, फिर साबुन रखिए। इससे क्या होगा ना, वेस्टेज बिल्कुल भी नहीं होगी, आ, क्योंकि साबुन जो भी गलेगा वो स्पंज के अंदर जाएगा, पानी साबुन सब कुछ। और उसके बाद में आप क्या कर सकते हो, उसी स्पंज से आप बर्तन भी वॉश कर सकते हो, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। तो देखा बिल्कुल भी वेस्टेज नहीं होगा, आप देख सकते हो किसी तरह से भी आप साबुन को रखिए कैप के ऊपर तो साबुन गलेगा नहीं। अब ये देखिए इस तरह से हमने साबुन को रख दिया है और साबुन में जो ये स्पंज में साबुन गया है ना, उससे हम बर्तन वॉश कर सकते हो। I hope आपको ये भी ट्रिक अच्छी लगी होगी। नेक्स्ट ट्रिक में देख सकते हो प्रेस हमने कपड़ों में प्रेस किया था और आप पूजा के घर में जब बत्ती मतलब माचिस वगैरह रखते हो तो वो सील जाती है, क्योंकि गीले हाथ घी के हाथ लगते रहते हैं तो वो सील जाती है। तो उसके लिए करना क्या है, जब हम कपड़े प्रेस करते हैं तो प्रेस हमारी गर्म होती है, तो उसकी वजह से आपको इस तरह से जिधर मैच बॉक्स है उधर जलने वाला है उसको इस तरह से गर्म करना है। थोड़ी देर में आप देखेंगे कि आपकी माचिस जो जलती नहीं थी वो आसानी से माचिस जलने लगेगी, ये देख सकते हो। तो ये ट्रिक भी बहुत छोटी सी है मगर बहुत काम की है कि आप जब प्रेस गर्म करें या फिर आप चपातियाँ बनाएं तो तवा भी गर्म ही रहता है, आप उस पर भी माचिस अपनी डाल सकते हो। नेक्स्ट ट्रिक में देखिए इस तरह के पिलो कवर, देखिए आपकी बेडशीट तो ख़राब हो जाती होगी मगर पिलो कवर नहीं ख़राब होते हैं। तो करना क्या है, जैसे इस तरह की चेयर है और आप अपने किचन में थोड़ा सा चेंजेस करना चाहते हो या अपने डिनर डाइनिंग टेबल को थोड़ा सा चेंज करना चाहते हो, तो इस तरह से आप पिलो कवर को इस तरह से आप डाइनिंग टेबल के ऊपर इस तरह से चढ़ा दीजिए। ये देख सकते हो थोड़ा सा गाइस छोटा पड़ गया था इसको, इसको हमने छोट सिल दिया था छोटा करके पिलो में डालने के लिए। देखिए फिर भी पड़ गया आसानी से है। तो आप इस तरह से अपनी जो चेयर होती है उसको थोड़ा सा लुक चेंज कर सकते हो अपने हिसाब से। और इस तरह से आपकी देखिए चेयर बन करके तैयार हो गई है और ये बहुत अच्छी बहुत खूबसूरत लगती है अगर आपके पास एक ही कलर के पिलो कवर हैं। देख सकते हो ये, ये देखिए बहुत अच्छा लगता है। कोई कुछ हमारे घर में चेंज हो जाता है, जिससे क्या है निगेटिविटी भाग जा भाग जाती है बाहर और पॉजिटिव एनर्जी आती है हमारे घर में। तो देखिए इस तरह से नाइटी जो होती है वो भी इस तरह से आप डाल सकते हो, अगर फट गई है आपकी नाइटी या कुछ भी है थोड़ा बहुत, तो इस तरह से आप डालकर अपने किचन का लुक चेंज कर सकते हैं।
अब देखिए नेक्स्ट ट्रिक में इस तरह की झाड़ू होती है, जब हम नई झाड़ू ले करके आते हैं ना तो उससे बहुत ज़्यादा ये देखिए इसके फल झड़ते हैं, जिसको क्या करते हैं, घर गंदा साफ़ करने की जगह पर गंदा करते रहते हैं। तो इसके लिए क्या करना है, आप झाड़ू अपने पास कोई पुरानी सी झाड़ू मतलब कंघा हो तो उसको झाड़ू के ऊपर इस तरह से कंघा करें और देखिए सारा का सारा कचरा जो भी है झाड़ू का कचरा एक बार में ही निकल जाएगा। तो आई होप आपको ये भी ट्रिक अच्छी लगी होगी। नेक्स्ट ट्रिक देखते हैं, जैसे देखिए जब कभी हम अपने लिए ब्रा लेकर आते हैं या किसी के लिए भी ब्रा लेकर आते हैं, मगर क्या है ऊपर साइज़ ठीक है मगर नीचे की साइज़ छोटी है, थोड़ी सी कस रहा है, तो आपको करना क्या है, तो आपके पास अगर कोई पुरानी ब्रा इस तरह से रखी हो जो कोई ख़राब हो गई है तो उसको करना क्या है, इस तरह के आगे का जो स्ट्रिप होता है ये इसको कट कर लेना है। ये देख सकते हो इस तरह से। अब इस तरह से देखिए हमने आपको दिखाने के लिए दूसरे कलर का रखा हुआ है, तो इस तरह से आप जोड़ देंगे तो ये देखिए इसी सेम कलर का है, इसको आप जोड़ दीजिए। इससे क्या होगा, आपकी स्ट्रिप की थोड़ी सी लंबाई बढ़ जाएगी। आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से लंबाई बढ़ा लीजिए इस तरह से। तो आप क्या करेंगे, आपकी ब्रा जो है वो सेट आ जाएगी और आपके पेट में कसेगी नहीं। तो आई होप आपको ये छोटू सी ट्रिक है वो भी अच्छी लगी होगी, क्योंकि ये सारे कपड़े बहुत महंगे आते हैं। एक बार अगर घर आ गए और हमने उनको यूज़ कर लिया है तो दोबारा वो वापस नहीं जाते हैं, तो आप इनको इस तरह से यूज़ कर सकते हो। नेक्स्ट ट्रिक में देख सकते हैं टमाटर। देखिए गर्मियाँ बहुत होने लगी हैं, अब इस समय पर मार्केट में टमाटर बहुत अच्छा आने वाला है। तो उसके लिए करना क्या है, आप इस तरह से एक इसको सुरक्षित रखें और स्टोर करके रख सकते हैं आप टमाटर को। तो इस तरह से देखिए पानी ले लेना है, नॉर्मल पानी, उसमें नमक डालना है, विनेगर डालना है, हल्दी डालना है थोड़ा सा, और उसके बाद में आधे घंटे के लिए छोड़ देना है पानी में ही। तो उससे क्या होगा, आपके जितने भी टमाटर के बैक्टीरियाज हैं सारे के सारे ख़त्म हो जाएंगे। आप क्या करना है, इस तरह से मस्टर्ड ऑयल लेना है और अपने टमाटर पर इस तरह कोटिंग कर देनी है। ये हमारी पहली ट्रिक है टमाटर को लेकर के। तो इस तरह से देखिए कितने चिकने चिकने, कितने देखने में अच्छे भी लग रहे हैं। नेक्स्ट, ये ख़राब भी अब नहीं होने वाले हैं। नेक्स्ट ट्रिक देख लीजिए, इस तरह से मोमबत्ती जलाइए और जहाँ पर टमाटर का मुंह होता है बस वहीं पर आपको मोमबत्ती भर देनी है इस तरह से। ये देखिए जो मोमबत्ती का चूता है, मतलब इसको चुवाया जाता है मोमबत्ती को ड्रॉप ड्रॉप करके, तो उसको आप इस तरह से लगा सकते हो, या फिर इस तरह से आप डबल साइड टेप भी ले सकते हो या सिंगल टेप ले सकते हो। बस इसमें हवा नहीं जानी चाहिए, इसका एयर नहीं इसमें जानी चाहिए, एयर से कांटेक्ट नहीं होना चाहिए, जिससे आपके टमाटर लंबे समय तक फ्रेश और अच्छे बने रहेंगे। क्योंकि अभी मार्केट में टमाटर की थोड़े दिनों में टमाटर एकदम भरमार आने लगेगा, तो आप इस तरह से आप स्टोर करके टमाटर को रख सकते हो। नेक्स्ट ट्रिक में देखिए, आपकी अगर बॉटल से बहुत ज़्यादा ऑयल ग्रीस निकलता है तो इस तरह से क्या करेंगे, अपनी एक रबड़ डाल देंगे इसके ऊपर, जिससे कि जो भी ऑयल निकलेगा, जो भी कुछ भी निकालोगे आप, ऑयल है या रिफाइंड ऑयल है कुछ भी, तो वो रबड़ पर ही रुक जाएगी, तो आपका पूरा का पूरा बॉटल गंदा नहीं होगा। नेक्स्ट ट्रिक में देखिए, कोई भी बॉटल आपकी खुल नहीं रही है तो इस तरह से रबड़ लगा दीजिए और बॉटल आपकी आसानी से खुल जाएगी। तो क्या होगा, देखिए ग्लास के माध्यम से हम समझाने की कोशिश कर रहे हैं। इस तरह से बॉटल में आप रबड़ लगाएंगे ना तो खोलने की, ओपन करने की कोशिश करेंगे तो वो बहुत अच्छे से ओपन हो जाएगी। तो वीडियो पसंद आई होगा इस तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट वीडियो के साथ। बाय।